जारखन में साथ विश्वदाले हैं और तीन विश्वदालेयों में जल्द ही अस्थाई कुलपती की नियुक्ती होनी है। योग्यता रखने वाले प्रोफेसर ही इसमें शामिल हो सकते हैं। कुलपती नियुक्ती के लिए योजिसी के दिशा निर्देश पर राजभवन की ओर से एक कमीटी गठित की जाती है। कमीटी अहरता रखने वाले योग्य उम्मिद्वारों को सर्च करती है और आवेदन मांगती है। आवेदनों के स्कूटनी कर नाम से संबंधित अभ्यरती का पूरा विवरन राजभवन को दिया जाता है। उसके बाद कुलपती राज़सरकार से विचार में मर्शकर अंतिम मुहर लगाते हैं। कुलपती को नियकति का इदिकार बहां में कुलपती महोदयावे निहित है एक्ड बे और एक सर्च कमिटी बनती है जो सर्च कमिटी में आवेदन अमन्तृत किया जाते हैं। जितने भी आवेदन आते हैं ये खुला ओदन होता है पुले भारतवर्श के लोग इसमें करते हैं और वो सर्च कम्यूटी को दिया जाता है सर्च कम्यूटी चैन करके बकायदा नामों को महामें कुलदीपती महुदया के समज स्थापित करते हैं उपस्ति करा ते हैं और यूजी शी ने कुलपतियों की नियूखति के लिए सथ कमिटी का गठन किया है और सथ कमीटी के माध्यम से योग-उमिद्वारों की वोच की जाती है भी जूपन होता है लोग आवेदन करते हैं और सर्च कमीटी उसका चैन करके तम्युक करती है हाला कि जारखन में कुलपतियों की न्युक्ती में हमेशा पारदर्शिता बरतनी का दावा किया जाता है लेकिन यहां कुलपतियों की न्युक्ती हमेशा विवादों में रही है सिक्षाविदो ने सर्च कमीटी में बनाई गए मेंबर की योग्यता पर ही सवाल खड़े गए हैं उनका मानना है कि सर्च कमीटी की सदस्तियों की योग्यता कुलपती से अधीक होनी चाहिए तभी पारदर्शिता संभव है उन्होंने राजभवन पर कई बार मनमानी करने का आरोप लगाया है वही सिक्षाविद ने कुलपति नियुक्ति में राजनितिक पार्टियों के भी हावे होने का आरोप लगाया है बिल्कुल इसमें सचाई है ऐसा बिहार में भी जारखन भी हुआ है बस्तो जो विश्य नियुक्ति के लिए चैन समिति अगठन होता है वहीं गड़वणियां शूरू हो जाती है होना यह चाहिए कि जो कुलपति की नियुक्ति के लिए युगिता है उसे ज्यादा युग्य का भी लोग चैन समिति में होने चाहिए अभी तक इतने निउक्तिया होती रही है बिहार ज्यारखंड सब जगा हमने देखा है एवेन इलावादोगर्ण भी सब जगा दलगत अधार पर निउक्तिया होती है जिस दल की सरकार राज में है उस दल का नुमाइंदा जिसने पैरवी की वो होता है ज्यारखंड एक पिछडा राज में से है हमारा ज्यारखंड आज भी यहां बिहार से जब अलग हुआ उसके बावजूद यहां के सिक्षा व्युस्ता में अब तक सुधार नहीं आई है यहां के प्राध्यापकों को परमोसन नहीं दिया गया लगातार वो लोग परमोसन का इमांड करते रहाए प्रमोसन के मामले में अक्सर अग्सल दिखा जाता है कि चेहरे देख करके या तो दिये विश्विदाले भी है कुलपती बनने के लिए 10 वर्षों का अनुभव मांगा जा रहा है लेकिन जार्खन में ऐसे प्रोफेसरों की संख्या माद्र चार से पांच ही है यही वज़ा है कि दूसरे राज्यों से कुलपती के लिए अधिक से अधिक आवेदन आते हैं विश्विदाले में जो वीशी की निक्ति है वो राजपाल महोदे के द्वारे कमिटी बनाई जाती है सर्च कमिटी और फिर उसका वेकेंसी में कुलपती कि यहां से निकलता है जो भी प्रोफेसर होते हैं जिनका प्रोफेसर का ती दस ब्रस होता है वो भड़ते हैं और फिर जो सर्च कमिटी है वो नाम कर रिकुमेंट करती है उसके अधार पर कुलादीपती महदर निरने लेती हैं धारखन में अभी गिने चुने साथ याठ प्रोफेसर होंगे क्योंकि यहां पर नियुक्ति और प्रोनती दोनों का कार ये लगवग नहीं के बराबर हो रहा है नियुक्ति और प्रोनती सारे कार ये जेपीएसी को दिये गए हैं लेकिन जेपीएसी और इन्वस्टी के बिच तालमेल नहीं रहने के वज़ा से प्रोनती वर्सों वर्सों तक प्रोनती सिख्षकों की नहीं हो रही है इसका नतीजा ये आपको होता है कि जब भी कुलपति कुलपतियों की जरूरत पड़ती है तो बाहर के लोग आकर के जो प्रफसर रेंग के हैं वो उनको यहां बनाने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता है जारखन के साथ विश्विद्दालयों को अस्थाई कुलपति की जरूरत है इसके लिए प्रक्रिया भी शुरू हो गई है लेकिन अब देखना यह है कि इस बार भी कुलपति की नियुक्ति पारदर्शिता से होगी या फिर या फिर से विवादों में रहने वाला है चंदन भटाचार्या, ETV भारत, रांची